दिल्ली एंसियार में मौसम ने अब करवट लेनी शुरू कर दी हैं शाम और सुभा के वक्त जहां बादलों की आवाजाही की वजह से लोगों को सर्दी का एहसास होने लगा है यही नहीं लोगों ने अब रात के वक्त अपने घरों में इसी चलाना भी काफी हद तक कम कर दि मौसम में हो रहे इस बदलाओ पर जब वरिष्ट मौसम वैग्यानिक मुहमद दानिश से बात की गई तो उन्होंने बताया कि दिल्ली एंसियार में आज और कल यानि मंगलवार और बुद्धवार को धूप हलकी होगी कहीं कहीं पर बादल भी रहेंगे इसके अलावा बात करें अधिक्तम और नियुनतम ताप मान की तो अधिक्तम ताप मान आज दिल्ली एंसियार में 30 से लेकर 33गरी सेस्थतक रह सकता है जबकि नियूनतम ताप मान में आज और कल 2 दिन लगातार गिरावट होगी। आज से दिल्ली NCR का न्यूंतम तापमान लगभग 17 से 18 डिग्री सेस्यस तक रहने का पूर्वानुमान मौसम केंदर ने जारी किया है। मोहम्मत दानिश के मताबिक दिल्ली NCR का न्यूंतम तापमान अब गिरना शुरू हो गया है। मंगलवार और बुद्धवार को न्यूंतम तापमान 17 से 18 डिग्री सेस्यस तक जा सकता है जिस वजह से रात में लोगों को सर्दी का एहसास होगा। दो दिन दिल्ली NCR में हलकी धूप रहेगी, बादलों की आवाजा ही रहेगी, जिस वजह से दिन के वक्त का भी टेंपरेचर एक से दो डिग्री सेस्यस गिर सकता है। फिलहार वरिष्ट मौसम वैग्यानिक मुहम्मद दानिश की माने तो दिल्ली NCR में 25 से लेकर 30 ओक्टूबर के बीज अच्छी ठंड दस्तक दे सकती है। यानि दिन के वक्त भी लोगों को अब सर्दी का एहसास धीमे धीमे होना शुरू हो जाएगा। मौसम वैग्यानिक मुहम्मद दानिश के मुताबिक एग नौवंबर से लेकर की लगभग 15 नौवंबर के बीच दिल्ली में कडाके की सर्दी देखने के लिए मिलेगी यानि कोहरे के साथ ही लोगों को अच्छी ठंडी का एहसास नौवंबर में ही होना शुरू हो जाएग यानि कह सकते हैं कि दिल्ली एंसियार के लोगों को अब अच्छी ठंडी के लिए तयार हो जाना चाहिए बुद्धवार के बाद यानि दिल्ली एंसियार का मौसम गुरुवार से लेकर रविवार के बीच अधिक्तम और न्यूंतम तापमान में एक से दूर डिग्री सैसि इसकी बड़ोतरी हो सकती है वग्यानिक मौहमद दानिश के मुताबिक इस सब्ता मौसम में उतार चड़ाओ होते रहेंगे दिल्ली एंसियार में हो रहे मौसम में बदलाओ पर मौसम केंद्र लगातार नजर बनाए हुआ है दिल्ली से अंजली सिंग राचपूत की रिपो लोकली टीन